दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ, मेरे वीडियो का जो भी टॉपिक होता है, आप लोग जो मेरे वीडियो में कमेंट करते हैं, आपके कमेंट पर मुझे लगता है कि नहीं, इस कमेंट पर वीडियो बनाना चाहिए, तो फिर मैं उसी कमेंट को सिलेक्ट करके वीडियो बनाता हूँ। तो मेरे एक व्यूअर ने सवाल पूछा था कि एक गवर्नमेंट स्कूल है और वहाँ पर जो स्कूल के प्रिंसिपल हैं ज़बरदस्ती यहाँ पर TC दे रहे हैं, तो फिर यहाँ पर क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात कि बिना कोई रीज़न का, बिना कोई वजह का प्रिंसिपल TC नहीं दे सकते हैं, जब तक कोई कारण नहीं हो। और यहाँ पर जो मेरे व्यूअर हैं जिन्होंने कमेंट किया था, उनका कहना यहाँ पर यह है कि मार्क्स कम आने की वजह से स्कूल का प्रिंसिपल यहाँ पर TC दे रहे हैं। तो यहाँ पर अगर किसी बच्चे का मार्क्स कम आता है, इसकी वजह से अगर प्रिंसिपल ज़बरदस्ती उसे TC देते हैं, तो यह सरासर गलत है, उनके पास यहाँ अधिकार नहीं है। अगर सरकारी स्कूल है तो सरकारी स्कूल में क्या बच्चों को पढ़ाया जाता है आप सभी को पता है। कई बार वीडियो में देखने को मिलता होगा आप लोगों को कि जो सरकारी स्कूल के टीचर होते हैं उन्हें भारत के प्रधानमंत्री, शिक्षा मंत्री तक का नाम ही नहीं पता होता है, तो फिर आखिर वो क्या बच्चे को पढ़ाएंगे। तो यहाँ पर अगर सरकारी स्कूल में कोई बच्चा पढ़ता है और अगर उसका मार्क्स कम आता है तो इसमें टीचर का भी दोष है, वे भी इसके लिए दोषी हैं। अगर वे अच्छे से पढ़ाते हैं, अगर बच्चे का काउंसलिंग किया जाता तो फिर निश्चित ही अच्छा मार्क्स आता, तो फिर TC देने का कोई वजह ही नहीं बनता। तो यहाँ पर किसी भी कीमत पर इस हालात में प्रिंसिपल के पास अधिकार नहीं है कि वह बच्चे को TC दे। अगर आपके बच्चे को वे ज़बरदस्ती TC देते हैं तो फिर आपको यहाँ पर चुप नहीं बैठना चाहिए, आपको उनकी शिकायत करना चाहिए। अगर आपके बच्चे को वे जानबूझकर मानसिक रूप से परेशान करते हैं या फिर फिजिकल फोर्स का भी प्रयोग करते हैं, वे पीटते हैं, उसे सज़ा देते हैं, वे बात बात में अपना गुस्सा उतारते हैं, तो फिर यहाँ पर आपको बिना देरी किए हुए अपने नज़दीकी थाने में जाना चाहिए और टीचर के खिलाफ, जो भी टीचर है या फिर प्रिंसिपल है, उनके खिलाफ तुरंत एफआईआर दर्ज करवाना चाहिए और फिर उस टीचर को जेल या फिर फाइन या फिर दोनों हो सकता है। जब आप थाने में जाते हैं, अगर पुलिस आपकी एफआईआर नहीं लिखती है तो फिर आप यहाँ पर एसएसपी को लिखित में लिख कर आवेदन दे सकते हैं। तो अब यहाँ पर बात आती है कि आखिर ज़बरदस्ती प्रिंसिपल TC दे तो क्या करना चाहिए। आप यहाँ पर अपने ज़िले के डीएम के पास भी शिकायत कर सकते हैं। आप रिटर्न में लिख कर डीएम ऑफिस में कंप्लेन को भेज सकते हैं। आप डीएम के ऑफिशियल मेल पर आप गूगल से मेल आईडी निकाल कर उन्हें मेल भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर सीधे जो शिक्षा विभाग के सचिव होते हैं उन्हें मेल कर सकते हैं, उन्हें लेटर लिख सकते हैं। तो आप उनकी शिकायत ज़रूर करें। अगर किसी बच्चे का कम मार्क्स आता है तो इसमें बच्चे के साथ साथ टीचर भी उतने ही दोषी हैं, क्योंकि अगर वे अच्छे से पढ़ाते, अगर बच्चा मान लेते हैं बदमाशी है, नहीं भी पढ़ने वाला है, फिर भी अगर उसका काउंसलिंग किया जाएगा, उसे समझाया जाएगा, तो फिर निश्चित ही वह पढ़ेगा। लेकिन कम मार्क्स आने की वजह से किसी बच्चे को TC देना यह कोई समाधान नहीं है।
तो यहाँ पर प्रिंसिपल भी दोषी है और उन पर भी कानूनी कार्रवाई होगी। तो आप बिना डरे आप डीएम ऑफिस में कंप्लेन करें। और अगर बच्चे को पीटा जाता है तो आप बिना देरी किए हुए पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज करवाएं। तो आप बिना देरी किए हुए उस टीचर के खिलाफ थाने में एफआईआर दर्ज करवाएं। और अगर TC de to आप इस बात को एक्सेप्ट ना करें, बल्कि आप भी जवाब दें। आप डीएम से कंप्लेन कर सकते हैं। और अगर आपका डीएम भी नहीं सुनते हैं, शिक्षा विभाग भी नहीं सुनता है, अपने डीएम को भी पत्र लिखा, डीएम से भी मिला, अपने शिक्षा विभाग के सचिव से भी शिकायत किया, फिर भी कहीं से कोई भी बात नहीं बनती है, तो जिसकी कोई नहीं सुनता उसका बात तो कोर्ट ज़रूर सुनता है। आप यहाँ पर सीधे हाई कोर्ट में रिट फाइल कर सकते हैं और फिर हाई कोर्ट यहाँ पर सीधे अपना ऑर्डर देता है। हाई कोर्ट का ऑर्डर को तो सभी को मानना पड़ेगा, यहाँ तक कि राज्य सरकार को भी हाई कोर्ट का ऑर्डर मानना पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके कमेंट पर मैं वीडियो बनाऊँ तो आप निश्चित ही नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आपके कमेंट पर वीडियो बनाने लायक होगा तो मैं निश्चित ही वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।